नमस्कार मित्रों, स्वागत है फिर से एक बार आपका। मैं हूं Pankaj Deshpande, आपका Accounting फ्रेंड, और आज हम बात कर रहे हैं एक कंसेप्ट के बारे में। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, it is purchase order processing concept. What is this purchase order processing concept? Purchase order processing, purchase order processing मतलब ये कुछ तो भी परचेस एक्टिविटी से संबंधित है। अब परचेस किस चीज़ की परचेस की हम बात कर रहे हैं? हम बात कर रहे हैं परचेस ऑफ गुड्स। नॉर्मली किसी भी business में जो थोड़ा बहुत ठीक ठाक लेवल पे काम कर रहा है और जो लोग चाहते हैं, जो business owners चाहते हैं कि उनके यहाँ पे सारी चीज़ें सिस्टमेटिकली हो, तो वहाँ पे purchase order processing इंप्लीमेंट किया जाता है। जब business छोटा होता है तो होता क्या है मालूम है क्या है कि ओनर खुद ही फ़ोन करके Purchase Order प्लेस कर देता है। मतलब जो भी उसका सप्लायर होगा उसको सीधे फ़ोन करता है, बोलता है अरे भैया सौ पीस भेज देना, हज़ार पीस भेज देना, पाँच सौ पीस भेज देना। रेट, रेट भी फ़ोन पे ही डिसाइड होता है कि रेट क्या रहेगा, क्वालिटी क्या रहेगी, ये सारी चीज़ें फ़ोन पे डिसाइड होती है। लेकिन जैसे जैसे business का लेवल बढ़ते जाता है, लेवल बढ़ने के बाद ओनर का ध्यान धीरे धीरे business की एक्टिविटी से, मतलब ऑपरेशंस में से कम होना शुरू हो जाता है। क्यों? क्योंकि इतना समय ओनर के पास नहीं होता है और ये ध्यान कम होना ही चाहिए, क्योंकि अगर ओनर हर जगह अपना दिमाग खुद का लगाएगा तो ओनर ने जो काम खुद करने चाहिए वो करने के लिए ओनर के पास समय ही नहीं बचेगा। तो मित्रों आप याद रखिए कि Purchase Order Processing ये नॉर्मली जहाँ पे सिस्टमेटिकली काम हो रहा है वहीं पे होने वाला है, छोटे लेवल पे नहीं होगा। अब सिस्टमेटिकली काम करने के लिए नॉर्मली क्या होता है कि जिसका टर्नओवर थोड़ा ज़्यादा है, दस करोड़, पंद्रह करोड़, बीस करोड़, पचास करोड़, इसके ऊपर जब टर्नओवर जाना शुरू होता है तब Purchase Order Processing शुरू हो जाता है। तो ये Purchase Order Processing के कंसेप्ट में क्या-क्या चीज़ें हैं हम आज अभी जानेंगे। चलिए एक एक करके हम समझते हैं कि what is this all about, what is purchase order processing concept. तो Purchase Order Processing concept मतलब क्या है? It is a complete process of purchase of goods. आप गुड्स परचेस करते समय क्या-क्या स्टेप्स लेंगे, क्या-क्या एक्टिविटीज़ होगी, कौन-कौन से Accounting ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड होने वाले हैं, ये सारी चीज़ें हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो हम फ्लो ऑफ ट्रांजैक्शन समझने के लिए एक एग्जांपल लेते हैं। ये जो चीज़ है मुझे मालूम है ये सभी की बहुत ही फेवरेट चीज़ है, ये देख के ही ऐसा लगता है कि मज़ा आ गया। तो हम बात कर रहे हैं आइसक्रीम की। तो आइसक्रीम के केस में अगर हम बात करेंगे आइसक्रीम मैन्युफैक्चरिंग की, तो आइसक्रीम मैन्युफैक्चरिंग में प्रोसेस क्या होगा? चलिए, तो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट जो है उसे आइसक्रीम मैन्युफैक्चर करना है, बादाम रोस्टेड फ्लेवर है, और ये बादाम रोस्टेड फ्लेवर जो है ये फ्लेवर मैन्युफैक्चर करने के लिए उनके पास इंग्रेडिएंट्स बाकी सभी है लेकिन बादाम ही नहीं है।
तो बादाम उन्हें चाहिए है या फिर जितने बादाम उन्हें चाहिए उनके पास नहीं है। तो अब क्या होगा कि प्रोडक्शन वाले लोग जो है वो सबसे पहले एक रिक्वेस्ट भेजेंगे जिसे कहा जाता है इंडेंट Accounting की भाषा में। तो ये इंडेंट जाता है स्टोर्स के पास में। स्टोर्स मतलब ऐसा डिपार्टमेंट होता है जहाँ पे स्टॉक रखा होता है, सारी चीज़ों का स्टॉक रखना ये स्टोर्स डिपार्टमेंट का काम है। तो स्टोर्स डिपार्टमेंट मतलब ये डिपार्टमेंट है जहाँ पे सारा माल रखा जाएगा, चाहे वो फिनिश गुड्स हो चाहे रॉ मटेरियल हो। तो अगर स्टोर्स के पास माल है, बादाम है, तो वो इमीडिएटली इशू कर देगा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट को। लेकिन अगर इनके पास भी माल नहीं है, शॉर्टेज है, इनके पास भी बादाम नहीं है, तो ये क्या करेंगे, ये कन्वे करेंगे, इसी चीज़ की जानकारी देंगे परचेज डिपार्टमेंट को, और परचेज डिपार्टमेंट उसके बाद उनके जो भी अप्रूव्ड वेंडर्स है, बड़े लेवल पे अप्रूव्ड वेंडर्स होते हैं। अप्रूव्ड मतलब क्या, ऐसा नहीं कि किसी को भी ऑर्डर दे दो, उनका डिसाइडेड रहता है कि हमारे तीन वेंडर्स रहेंगे, चार वेंडर रहेंगे, पांच वेंडर रहेंगे, जो भी है, और इनको रोटेशन में ऑर्डर जाएगी और सबको हम ऑलमोस्ट इक्वल लेवल पे रखेंगे as far as buying, buying percentage is concern. मतलब साल भर में अगर हमें मान के चलते हैं कि एक हज़ार किलो बादाम खरीदने हैं तो एक हज़ार किलो के बादाम हम एक ही व्यक्ति से नहीं खरीदेंगे, ये अलग-अलग लोगों से खरीदेंगे। तो अगर हमारे पास पांच वेंडर्स है तो अप्रॉक्सीमेटली हम दो सौ, दो सौ किलो हर वेंडर से ड्यूरिंग द ईयर खरीदेंगे। तो Purchase Order Processing में अभी नेक्स्ट स्टेप क्या हो रहा है कि स्टोर्स डिपार्टमेंट ने उनके पास माल नहीं है, इसलिए प्रोडक्शन, अ, प्रोडक्शन वाले को तो बता दिया उन्होंने कि हमारे पास माल नहीं है, लेकिन हमने आपकी रिक्वेस्ट जो है वो परचेज डिपार्टमेंट को फॉरवर्ड कर दिया है। परचेज डिपार्टमेंट ये रिक्वेस्ट से आगे ऑर्डर प्लेस करेगा वेंडर को। वेंडर मतलब जो भी इनका सप्लायर है उसे ऑर्डर दिया जाएगा, इसे कहा जाता है Purchase Order. Purchase Order देने के बाद वेंडर जो है ये स्टोर्स में माल सप्लाई करेगा और स्टोर्स वाला जो व्यक्ति है वो प्रोडक्शन को माल डिलीवर कर देगा, दे देगा कि अभी आपके लिए जो बादाम आपको चाहिए थे वो आ चुके हैं और अभी आप प्रोडक्शन कर सकते हैं। अब ये जो प्रोसेस है ये मैंने आपको दिखाई है, नॉर्मल प्रोसेस होता है, ये रूटीन में चलता है, लेकिन बड़े लेवल पे ऐसा कभी नहीं होता है कि आज हमने सोचा कि हम प्रोडक्शन करेंगे, बादाम रोस्टेड आइसक्रीम बनाने जाएंगे और फिर सवेरे ऑफिस में आने के बाद पता चला कि बादाम ही नहीं है। ये ऐसा नहीं होता है, पूरा प्रोडक्शन प्लानिंग होता है, महीने भर का प्रोडक्शन प्लानिंग होता है, कभी तीन महीने का करेंगे, कभी छः महीने का करेंगे, कुछ कुछ लोग साल भर का प्रोडक्शन प्लानिंग भी करते हैं और उस हिसाब से बाइंग की डेट्स फिक्स की जाती है और बाइंग की डेट्स के साथ में ऑर्डर पहले से ही प्लेस किया जाता है वेंडर्स को और री ऑर्डर लेवल भी मेंटेन किया जाता है ताकि ये इस तरह का शॉर्टेज ना हो और शॉर्टेज की वजह से आपका प्रोडक्शन भी डिस्टर्ब ना हो। इसके लिए पूरा प्लानिंग किया जाता है। आज के वीडियो में हम इस बारे में डिस्कशन नहीं कर रहे, हमारा आज का टॉपिक है Purchase Order Processing. तो Purchase Order Processing में अब मैं आपको बताता हूं कि Accounting सॉफ्टवेयर की अगर हम बात करेंगे तो Accounting सॉफ्टवेयर में क्या-क्या चीज़ें हो सकती है या होनी चाहिए। तो Accounting सॉफ्टवेयर में सबसे पहले जो प्रोडक्शन डिपार्टमेंट है वो इंडेंट रेज करेगा। ये इंडेंट, इंडेंट मतलब it is called as requisition also.
तो ये रिक्विजिशन या इंडेंट ये रेज किया जाएगा। This is a transaction in accounting system, accounting software. अब ये इंडेंट के बाद में, ये इंडेंट के बाद में एक Purchase Order रेज किया जाएगा। जैसे कि मैंने कहा कि प्रोडक्शन डिपार्टमेंट ने इंडेंट भेजा स्टोर्स को, स्टोर्स के पास में माल नहीं है, बादाम नहीं है, उन्होंने ये इंडेंट फॉरवर्ड किया, यही इंडेंट फॉरवर्ड किया है परचेस डिपार्टमेंट को। तो परचेस वालों ने क्या किया, उनके पास अप्रूव्ड वेंडर जितने भी थे उसमें से एक वेंडर चुना और उसमें से एक वेंडर को Purchase Order दे दिया। अब ये Purchase Order में क्या-क्या रहेगा, Purchase Order का कंटेंट में जिसको Purchase Order दे रहे हैं उसका नाम, हमें कितनी क्वांटिटी चाहिए, कौन सा माल चाहिए, इसका रेट क्या रहेगा, इसकी डिलीवरी कब तक होनी चाहिए और ये कौन से लोकेशन पे डिलीवर होगा, ये सारी की सारी चीज़ें आपके Purchase Order में लिखी रहेगी। Purchase Order की ज़रूरत क्या है, अगर हम Purchase Order रेज नहीं करेंगे तो क्या होगा? इसमें दो तरह के प्रॉब्लम हो सकते हैं। पहला प्रॉब्लम यह है कि हमने किसको ऑर्डर दिया था, कितने क्वांटिटी का ऑर्डर दिया था, क्या रेट से ऑर्डर दिया था, हमें ही याद नहीं आएगा। तो हो सकता है वो सामने वाला आदमी आपको माल डिलीवर करे, अगर वो भी भूल गया तो वो माल डिलीवर नहीं करेगा, माल डिलीवर नहीं करेगा तो अल्टीमेटली आपका प्रोडक्शन प्रोसेस डिस्टर्ब हो जाएगा और प्रोडक्शन आपका नहीं हो रहा तो आपके पास बेचने के लिए माल नहीं है, आपके कस्टमर जो है वो आपके नाम से चिल्लाएंगे और अल्टीमेटली आपका रेपुटेशन खराब हो जाएगा, बिजनेस में बहुत बड़ा लॉस इसमें हो सकता है। Point number one. Point number two क्या होता है कि आपने Purchase Order तो दे दिया, लेकिन रेट आपने डिसाइड किया था फोन पे सौ रुपये पर पीस के हिसाब से, अब आपको बिल आया है एक सौ तीन रुपये पर पीस के हिसाब से। आपने एक लाख पीस ऑर्डर किए थे तो तीन रुपए का रेट में चेंज आ गया तो तीन लाख रुपए का फर्क पड़ गया। आपका ध्यान इस चीज़ के ऊपर हो सकता है जाए या हो सकता है ना जाए, ये भी संभव है। अगर आपके ये ध्यान में नहीं रहा कि तीन रुपए का रेट ज़्यादा आ गया तो आप गलती से पेमेंट भी कर देंगे तीन रुपए का ज़्यादा, मतलब तीन लाख रुपए का पेमेंट ज़्यादा हो जाएगा। तो ये गलती भी ना हो, इसलिए भी Purchase Order Processing में Purchase Order क्रिएट करना बहुत ज़रूरी है। कभी-कभी ऐसा होता है कि जो चीज़ फ़ोन पे डिस्कस हो रही है वो लोग भूल सकते हैं, लेकिन जो चीज़ राइटिंग में है उसे भूलने का कोई कारण ही नहीं है और उसमें बाद में कंफ्यूजन होने का भी कोई कारण नहीं है। हम हमारे Accounting सॉफ्टवेयर में हम ये देख सकते हैं कि कितने रुपए के Purchase Order पेंडिंग है, कौन से स्टॉक आइटम के Purchase Order पेंडिंग है, कौन से वेंडर के पास कितने Purchase Order पेंडिंग है, कितने ऑर्डर ओवरड्यू हो चुके हैं। ये सारी की सारी चीज़ें आपको आपके Accounting सॉफ्टवेयर में दिख सकती है और Tally में तो ये निश्चित तौर पर दिख सकती है। तो Purchase Order ये हो गया दूसरा स्टेप। परचेस डिपार्टमेंट ने Purchase Order रेज कर दिया है, किसके नाम से? वेंडर के नाम से, अप्रूव्ड वेंडर के नाम से। अब इसके बाद में होगा क्या कि जो वेंडर है आपका वो आपको माल डिलीवर करेगा, तो इसे हम कहते हैं रिसीट नोट। कुछ लोग इसे जीआरएन भी कहते हैं। जीआरएन का मतलब होता है गुड्स रिसीट नोट।
अब ये माल जो है, ये माल आपका सप्लायर जो है ये देने वाला है आपके स्टोर्स में, जहां पे भी आपका गोडाउन है वहां पे ये माल जाएगा। माल जाने के बाद ये जो जीआरएन है, जीआरएन मतलब गुड्स रिसीट नोट, ये कागज का टुकड़ा है जिसके ऊपर ये लिखा रहेगा कि इतना इतना माल आपके पास आ चुका है, फिजिकल डिलीवरी हो गई है, और हमारा आदमी जो हमारा बिजनेस है, हमारा आदमी ये लिख के देगा कि we have received the goods in good condition, proper condition, माल टूटा हुआ नहीं था, फूटा हुआ नहीं था, कोई प्रॉब्लम नहीं था। ये गुड्स रिसीव्ड नोट जो है ये हमारे बुक्स में रिकॉर्ड होगा। Please remember this is not a purchase transaction, यहाँ पे अभी तक परचेस नहीं रिकॉर्ड हुआ है हमारा। और आप ये जो माल आपके पास आ चुका है ये आपके प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में अभी नहीं जाएगा। माल एक्सेप्ट कर दिया, इसके बाद आपका जो वेंडर है वो आपके नाम से एक बिल बनाएगा, इसे हम कहते हैं परचेस बिल या परचेस इनवॉइस। ये परचेस बिल ये हमारा फाइनेंशियल Accounting डेटा है, ये फाइनेंशियल Accounting रिकॉर्ड है। और हमारे पास एक बार परचेस बिल आ गया तो इसके बाद हम इसे रिकॉर्ड करेंगे, ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में भी जाएगा और इसका आप जीएसटी में इनपुट क्रेडिट भी ज़रूर ले सकते हैं। अब इसके बाद की जो स्टेप है it is payment to supplier. तो ये आखिरी स्टेप है Purchase Order Processing में, आप इसके बाद में पेमेंट टू सप्लायर करेंगे। यहाँ पे आप देख रहे हैं कि Purchase Order Processing में टोटल पांच स्टेप्स है। What are these five steps? पहली स्टेप है इंडेंट। इंडेंट मतलब रिक्विजिशन कि मुझे माल चाहिए, ऐसा प्रोडक्शन डिपार्टमेंट या भी जो भी डिपार्टमेंट है जिसे ये माल चाहिए वो बोलेगा। दूसरी स्टेप क्या है? दूसरी स्टेप है Purchase Order का क्रिएशन। तीसरी स्टेप है Purchase Order क्रिएशन होने के बाद में गुड्स रिसीट नोट, हमारे प्रीमाइसेस में, हमारे गोडाउन में माल आएगा। चौथी स्टेप है इसका इनवॉइस आएगा हमारे पास, परचेज बिल आएगा। और पांचवी स्टेप हम वो इनवॉइस का पेमेंट कर देंगे। तो पेमेंट होने के बाद यहाँ पे हमारा प्रोसेस खत्म हो गया, मैटर खत्म हो गया पूरी तरह से। अब यहाँ पे जो आप देख रहे हैं इसमें से कौन सी स्टेप Tally में हो सकती है और कौन सी स्टेप Tally में नहीं हो सकती है। जो पहली स्टेप आप देख रहे हैं इंडेंट की स्टेप, ये स्टेप बाय डिफॉल्ट Tally में अवेलेबल नहीं है। ये स्टेप बाय डिफॉल्ट Tally में अवेलेबल नहीं है, लेकिन आप चाहे तो इसे कस्टमाइज करके ले सकते हैं Tally में। लेकिन बाद की जो चार स्टेप है, मतलब Purchase Order और उसके बाद की तीन, तीन स्टेप, ये Tally में आप बाय डिफॉल्ट ही अवेलेबल है, तो इसे आप ज़रूर यूज़ कर सकते हैं। और मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि इसे आप ज़रूर यूज़ करें, क्योंकि Purchase Order Processing ये Accounting में एक इंपॉर्टेंट स्टेप है, ये ऑटोमेट होना ही चाहिए। और अगर ये ऑटोमेट होगा तो सभी का समय बचने वाला है और सभी में सबसे महत्वपूर्ण व्यक्ति है बिजनेस का ओनर। ओनर ने अपना दिमाग मैकेनिकल एक्टिविटीज में नहीं लगाना चाहिए। This is a mechanical process, so owner should not put in his mind in mechanical activities which can be automated very easily.
सो दोस्तों, ये था हमारा आज का छोटा सा वीडियो। मुझे आशा है कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर ये आपको पसंद आया तो आप इसे लाइक कीजिए। आप कमेंट सेक्शन में अपने विचार मुझ तक पहुंचा सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर इसे सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबाइए ताकि आपको आने वाले सभी वीडियोस के नोटिफिकेशंस ज़रूर मिलते रहे। Thank you very much for watching this video till end. Have a nice day and all the best.